अस्सलामुअलैकुम, welcome back to Maa ki Bavarchi। आज मैं आपके लिए बनाने वाली हूँ Ghudd K Roat। काफ़ी सारी इसकी कमेंट्स भी आई थी कि आप Ghudd K Roat बना दें, तो आज बनाते हैं साथ में। तो चलिए देखते हैं इंग्रेडिएंट्स। पहले यहाँ पे है गुड़, एक पाव गुड़ है और ड्राई फ्रूट पाउडर है, घी है, सूजी है और खोपरा है, ड्राई रोस्ट किया हुआ नारियल हाफ कप है और एक पाव ही आटा है। पहले पहले तो शीरा बना लेंगे। शीरे के लिए आपको चाहिए गुड़, अच्छे से थोड़ा सा नरम कर लें। One fourth two fifty grams है गुड़, एक पाव गुड़ ले लिया और एक बर्तन में डाल रहे हैं, डाल दें और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा बस पानी ताकि ये अच्छे से घुल जाए। देखिए कितना कम मैंने पानी डाला हुआ है, थोड़ा सा बस पानी डालना है और इसको सिर्फ मेल्ट होने तक पकाना है। देखिए इस तरह से मेल्ट हो गया, इसको ठंडा कर लेंगे। जब तक ठंडा हो रहा है सारे इंग्रेडिएंट्स एक बड़ा बाउल ले लें। बाउल में जो है पहले आटा डालेंगे, इसको कोई भुना भुना नहीं जाता Ghudd K Roat के लिए, डायरेक्ट सीधा मिक्स करते हैं। और इसमें जाएगा अगर <clears throat> 250 grams आटा है तो 75 ग्राम होगा, 75 ग्राम्स सूजी और हाफ कप लेंगे एक मुट्ठी के करीब नारियल, उसको ड्राई रोस्ट करके डाल दिया है मैंने। और ये जो है ड्राई फ्रूट पाउडर है एक कप मैंने, कोई सा भी आपका फेवरेट ड्राई फ्रूट हो वो ले लें, जैसे काजू हो गया, बादाम, अखरोट, सूखा खजूर, वो सारे थोड़े थोड़े इंग्रेडिएंट्स लेके थोड़े थोड़े ड्राई फ्रूट्स और सारा इसका पाउडर बना लेना है। साथ ही 2 से 3 इलायची डाल दें और इसका अच्छा सा फाइन सा पाउडर बना के मैंने डाल दिया है इसी तरह से। और इसको बस मिक्स करते हैं। इसमें जाएगा देसी घी, देसी घी डालेंगे, थोड़ा सा एक चुटकी के करीब नमक डाल दें ताकि ये इन्हेंस हो जाए फ्लेवर। और 100 एम एल जो है देसी घी जाएगा इसमें, 100 एम एल देसी घी डाल दिया और बस इसको मिक्स करना है। और शीरा जो है ठंडा होना चाहिए, गरम-गरम शीरा बिल्कुल भी ना डालें। थोड़ा सा मिक्स कर लिया और शीरे को थोड़ी थोड़ा, पूरा एक ही टाइम ना डालें, आधा आधा करके डालें। देखिए छन्नी से बस थोड़ा सा छान लें इस तरह से। छानने के बाद बस इसको मिक्स करना है। ये बहुत ही आसानी से बन जाएगा। शक्कर के रोट से तो Ghudd K Roat आसान है, भूनने का कुछ नहीं है इसमें, बस इसको मिक्स कर देना है। वही सेम जैसे biscuit बनाने के लिए बटर सारा कुछ मिक्स करते हैं, सेम वही है प्रोसेस इसका भी। देखिए आधा शीरा डाल दिया और भी बस इसको मिक्स करना है। शीरा, ये बात का ध्यान रखें कि शीरा ठंडा हो और घी देसी हो। सारा कुछ शीरा डालने के बाद बस इसको मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करें ताकि ये अंदर गुठलियाँ ना हो, लम्स ना हो। देखिए इस तरह से मिक्स करने के बाद इसको मैं छोड़ दूंगी तकरीबन 1 घंटे के लिए या फिर आधा घंटा कम से कम छोड़ें, ताकि ये सूजी अच्छे से मिक्स हो जाए और आटा मिक्स हो जाए, सूजी अच्छे से फूल जाए।
एक घंटे के लिए मैंने छोड़ दिया था इसको। देखिए इस तरह से रूखा रूखा हो चुका है। बस दूध का छींटा देंगे एक। देखिए इस तरह से दूध का छींटा लगा दें और अच्छे से गूंदना है इसको, ताकि ये सब एक आटा जैसा हो जाए, एक डो बना लें इसको अच्छे से गूंदने के बाद, चिकना हो जाए। इसी तरह से गूंदना है। गूंदने के बाद गूंद लिया। देखिए इस तरह से अच्छे से गूंद लें और देखिए इस तरह का रोटी बेलने वाला ले लें, नीचे अच्छे से घी लगा दें थोड़ा सा बस, और इसके पेड़े बना लेंगे छोटे छोटे। आपको जितने बड़े बनाने हो इसमें आप तीन से चार रोट भी कर सकते हो सारे मिक्सचर में, और नहीं आपको छोटे छोटे बनाना है तो वो भी बना सकते हो। बड़े भी बनाते हैं, एक्चुअल रोट बड़े ही होते हैं रोटी के जितने बड़े बड़े। देखिए इस तरह से फ्लैट कर लिया। जैसे टिक्की नहीं बनाती आलू की टिक्की, उससे हम उसी तरह से, ज़्यादा मोटा नहीं रखना, हल्के हल्के हाथ से बस इस तरह से कर लेना है। और यहाँ पे चार मगज़ है, तरबूज के बीज है और खसखस है और खोपरा है। बस इसको इस तरह से लगाते जाएं और बनाते जाएं। छोटे बनाने से क्या होगा कि एक ख़त्म हो जाएगा तो दूसरा उठा के खा लेंगे, अगर बड़ा बना देंगे तो वेस्ट हो जाएगा वो, एक अगर ना खा पाया एक इंसान तो। देखिए इस तरह से बना लेना है। इसी तरह से मैं सारे बना लूँगी। और अगर आप ड्राई फ्रूट पाउडर में आप एक ही एक कप जो मैंने डाला हुआ है उसमें आप सिर्फ बादाम का पाउडर डाल सकते हो, सिर्फ काजू का पाउडर भी डाल सकते हो। अगर कुछ भी नहीं डालना चाह रहे तो सिर्फ आप तरबूज के बीज भी डाल सकते हो। एक कप तरबूज के बीज लिया और उसको बस इलायची के साथ पीस दिया और डाल दें इसी तरह से। थोड़ा सा हल्का सा बस भून लें तर, तरबूज के बीज को, भून के वो ही कप डाल दें पाउडर, ड्राई फ्रूट पाउडर की जगह, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। देखिए इसी तरह से सारे बना लेंगे। और इसको क्या करना है, बना के थोड़ी देर रख देना है ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। देखिए इस तरह से बना रही हूँ मैं और सारे बना लिए हैं, इसी तरह से बना लिए। और इसको क्या करना है, डोसा तवा ले लिया है, बस थोड़ा सा घी, ज़्यादा घी नहीं, क्योंकि मिक्स करते ही वक्त ही ज़्यादा अगर सौ एम एल के करीब डाल देंगे आप तो ज़रूरत नहीं पड़ेगी उतनी। इसको बिल्कुल स्लिम पे आपने सेकना है, ज़्यादा हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि ये कच्चा आटा है, इसलिए एकदम हल्की आंच पे स्लिम अच्छे से कलर आने तक इसको सेकेंगे। हाई फ्लेम पे सेकने से क्या होगा कि ऊपर का कलर आ जाएगा और अंदर का कच्चा रह जाएगा, इसलिए बिल्कुल स्लिम फ्लेम पे।
हल्की आंच पे इसको सेकेंगे। थोड़ा सा घी डालते जाएं और सेकते जाएं। देखिए मैं टर्न करके आपको बता रही हूँ। थोड़ी देर के बाद बस इसको टर्न करेंगे। देखिए इस इस तरह से टर्न किया तो इस तरह का कलर आना चाहिए। बहुत डेलिकेट होते हैं ये, थोड़ा सा बस चम्मच से उठाएं और इस तरह से सेक लें। सेकने के बाद आप इसको स्टोर करना चाहते हो तो थोड़ी देर के लिए छोड़ दो बाहर ही, एक से दो घंटे। उसके बाद बॉक्स में रख के एयर टाइट कंटेनर में रख के स्टोर कर लो। एक महीने तक आप इसको खा सकते हो बिना बेकिंग पाउडर का biscuit. बहुत मज़े का ट्रेडिशनल रेसिपी है ये। ये ये उससे भी पुरानी है रेसिपी जो मैं डाली हूँ पहले, रोट की रेसिपी। एकदम सोंधा सोंधा फ्लेवर आएगा इसमें, घी का, गुड़ का, बहुत मज़े के। देखिए इस तरह से देख सकते हो आप, जैसे कि देखिए इस तरह से कलर आने तक आपको सेकना है, सुनहरी कलर आने तक, एकदम गोल्डन, ज़्यादा जलाना नहीं है। आप इसको स्लिम फ्लेम पे सेकेंगे तो इस तरह का कलर आएगा। हाई फ्लेम पे रखेंगे तो अंदर का पकेगा नहीं, सिर्फ ऊपर का कलर आएगा। और ये हमारे बनकर तैयार है। इसको दूध के साथ खाया जाता है, रोट को दही के साथ खाया जाता है और काफ़ी तरीके के रोट बनते हैं। अगर देखना चाहते हैं वो तो कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए, इंशाल्लाह वो भी बना देंगे। तो इसी तरह से बना के ज़रूर खाएं, ये बहुत इजी वे में बनेगा, बहुत अच्छा बनेगा, एकदम हेल्दी है ये। और मैंने रोट की रेसिपी इससे भी पहले डाली हुई है, वो शक्कर वाले रोट, वो भी जाके ज़रूर देखें, वो बनाएं। अगर बनाना चाह रहे हैं आप शक्कर के रोट तो उस तरीके से ज़रूर बनाएं, अगर गुड़ के बना रहे हैं तो इस तरीके से बना दें। उम्मीद है गुड़ वाले रोट की आपकी रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो वही लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, इंस्टा पे फॉलो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और इसी तरह से ट्रेडिशनल और अच्छी रेसिपीज़ के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।